अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम लोग chapter number second S block element के इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस और लॉन्ग क्वेश्चंस को स्टडी करेंगे। फर्स्ट आपके पास इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस हैं, अल्कली मेटल्स किन को बोला जाता है और अल्कलाइन अर्थ मेटल्स किन को बोला जाता है और क्यों बोलते हैं, ये दो शॉर्ट क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट आपके पास ये टेबल है, ये एमसीक्यू वगैरह के लिए आपको पता होना चाहिए। ग्रुप वन ए यानी अल्कली मेटल्स के मेंबर्स कौन से हैं, उनकी इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन किस पे एंड हो रही है। इसी तरीके से अल्कलाइन अर्थ मेटल और उनकी इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन किससे मैच करती है और लास्ट कन्फिग्रेशन क्या है, ये आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आपके पास है ये कुछ टेबल में फार्मूलाज दिए हुए हैं, ये इंपॉर्टेंट हैं शॉर्ट के लिए। रॉक सॉल्ट का फार्मूला, चिली सॉल्ट, पीटर, नेट्रॉन, ये तमाम जो हैं वो एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट हैं, शॉर्ट क्वेश्चंस के लिए भी। अल्कली मेटल्स के ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और अल्कलाइन अर्थ मेटल्स में मैग्नीशियम वाले, कैल्शियम में जिप्सम का फार्मूला, कैल्साइट का फार्मूला, बेराइट का फार्मूला, ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आपके पास पहला इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है इस चैप्टर का, पिकुलर बिहेवियर ऑफ लिथियम। ठीक है, इसमें लिथियम क्यों डिफरेंस बिहेवियर शो करता है, ये रीज़न भी पता होनी चाहिए और ये डिफरेंस के पॉइंट ये लॉन्ग क्वेश्चन में काफ़ी रिपीट हुए हैं, पिकुलर बिहेवियर ऑफ लिथियम। इसी तरीके से आपके पास बेरिलियम का भी है और बेरिलियम सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ कैसे रिएक्शन करता है, ये शॉर्ट क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट है। आगे नेक्स्ट जो दो पेजेस हैं, दो तीन पेजेस, ये इक्वेशंस आपको कंप्लीट करने के लिए आती हैं। जनरल प्रॉपर्टीज़ जो हैं ये इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इसी तरीके से अल्कलाइन अर्थ मेटल में भी है। और नेक्स्ट आपके पास ऑक्साइड्स बताए हुए हैं, हर एक को अल्कली और अल्कलाइन मेटल्स के ऑक्साइड, हाइड्रोक्साइड्स वगैरह को कंपेयर किया हुआ है। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है वो है पोटाशियम सुपर ऑक्साइड जो है, ठीक है, इसे ब्रीथिंग इक्विपमेंट में यूज़ करते हैं। ये क्यों यूज़ किया जाता है, ये आपने लाजमी शॉर्ट क्वेश्चन इसका लर्न करना है। और ब्रीथिंग इक्विपमेंट में किसको यूज़ करते हैं, पोटाशियम सुपर ऑक्साइड, एमसीक्यू के लिए भी याद रखें। नेक्स्ट ये लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि कौन सॉल्युबल है, कौन से ऑक्साइड इनसॉल्युबल है, ठीक है, ये आप एमसीक्यू के लिए लर्न करेंगे। एक शॉर्ट क्वेश्चन ये। दूसरा शॉर्ट क्वेश्चन आपके पास है कि बेरिलियम ऑक्साइड जो है वो एम्फोटेरिक इन नेचर होता है, ठीक है, आपने इसको जस्टिफाई करना है, ये भी इंपॉर्टेंट है शॉर्ट के लिए। नेक्स्ट आपके पास है हाइड्रोक्साइड में, ये लॉन्ग क्वेश्चन में बहुत कम आए हुए हैं, बल्कि आते ही नहीं है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन के लिए है। बेरिलियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड कौन सॉल्युबल है कौन इनसॉल्युबल है वो याद रखें। उसके बाद नेक्स्ट एक शॉर्ट क्वेश्चन है कि लाइम वाटर का फार्मूला और मिल्क ऑफ मैग्नीशिया किसे बोलते हैं, इनका क्या डिफरेंस है, इनका यूज़ क्या है, ख़ासतौर पे मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कार्बोनेट का टॉपिक, ठीक है, कार्बोनेट में वॉशिंग सोडा वगैरह का अपने फार्मूला याद करना है और इसमें कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट आपके पास है नाइट्रेट, ठीक है, नाइट्रेट में ये एग्जांपल्स आती हैं कि इनकी डीकम्पोजिशन करें, मैग्नीशियम नाइट्रेट, कैल्शियम नाइट्रेट, इनकी डीकम्पोजिशन से कौन कौन से प्रोडक्ट बनते हैं, ठीक है, इक्वेशन हाफ दी होगी, आपने उसको कंप्लीट करना है बैलेंस के साथ। उसके बाद है सल्फेट्स, सल्फेट्स में फार्मूला है जिप्सम का फार्मूला और प्लास्टर ऑफ पेरिस को आप कैसे बनाते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है शॉर्ट क्वेश्चन के लिए। और नेक्स्ट आपने याद रखना है कि कौन से सल्फेट सॉल्युबल हैं, कौन से सल्फेट्स इनसॉल्युबल हैं, ख़ासतौर पे बेरियम सल्फेट जो है वो इनसॉल्युबल है, ये आप लाजमी इसको लर्न करेंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, commercial preparation of sodium by down cell. इस चैप्टर में अगर देखेंगे ना, दो आपके पास सेल दिए हुए हैं और इसके बाद लिथियम है, बिहेवियर उसका। और इसके बाद नेक्स्ट में आपके पास लाइम आएंगे इंडस्ट्री लेवल पे, ठीक है, वो इंपॉर्टेंट है लॉन्ग क्वेश्चन। अगर ये लॉन्ग क्वेश्चन में नहीं आता है तो शॉर्ट क्वेश्चन के लिए इसके एडवांटेजेस इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद डायाफ्राम सेल है, लॉन्ग क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, लॉन्ग क्वेश्चन में अगर नहीं आता है तो इसकी ये प्रॉब्लम जो हैं ये इंपॉर्टेंट है शॉर्ट क्वेश्चन के लिए। लास्ट पैराग्राफ इसका इंपॉर्टेंट है एमसीक्यू के लिए। नेक्स्ट है role of gypsum in agriculture, ये सारा एरिया शॉर्ट क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट है। डेड बर्न किसे बोलते हैं, जिप्सम के क्या क्या यूज़ हैं, सल्फर के क्या यूज़ हैं, ठीक है, ये आप जस्ट इसको अच्छे तरीके से रीड कर लें, ये शॉर्ट क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है cement plaster, hard finish plaster, ये इंपॉर्टेंट है शॉर्ट के लिए भी। और पोर्टलैंड सीमेंट में टू परसेंट जिप्सम क्यों ऐड करते हैं, शॉर्ट क्वेश्चन है। एक्सरसाइज का भी शॉर्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है role of lime in agriculture, ये भी शॉर्ट क्वेश्चन है। स्लेक्टिंग ऑफ लाइम का क्या फॉर्मूला है। नेक्स्ट है function of calcium in plant growth, ये भी शॉर्ट क्वेश्चन है। Role of lime in industries, ये इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है, ठीक है। रोल ऑफ लाइम में ख़ास तौर पे point number four lime mortar किसे बोलते हैं, पॉइंट नंबर फाइव है, sorry point number five lime mortar किसे बोलते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इस एसिटाइलिन को कैसे बनाया जाता है, क्या लाइम्स यूज़ करते हुए कार्बन के साथ कैल्शियम कार्बाइड बनाते हैं, ठीक है, ये शॉर्ट क्वेश्चन हैं। लाइम कैसे डिहाइड्रेटिंग एजेंट के तौर पे यूज़ होता है, ये भी शॉर्ट क्वेश्चन है, ठीक है, ये आपने एमसीक्यू के लिए भी याद करना है इसे। नेक्स्ट अगर हम इस चैप्टर के एमसीक्यू वगैरह देखें, एमसीक्यू इसके सारे ही इंपॉर्टेंट हैं और इस चैप्टर में एमसीक्यू ज़्यादा आते ही एक्सरसाइज में से हैं। अगर इसके एक्सरसाइज के शॉर्ट क्वेश्चंस देखें, शॉर्ट क्वेश्चंस में आपके पास है क्वेश्चन नंबर सेवन का B part, most important seven का बी पार्ट, और इसके बाद है क्वेश्चन नंबर आपके पास है नाइन का बी पार्ट, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसमें डीकम्पोजिशन वाले रिएक्शन है। क्वेश्चन नंबर टेन ये फार्मूलाज हैं एक्सरसाइज के। क्वेश्चन नंबर इलेवन रीजनिंग वाले शॉर्ट क्वेश्चन है, ठीक है। अगर आप ये पेयरिंग नहीं करना चाहते हैं लॉन्ग क्वेश्चन में तो शॉर्ट क्वेश्चंस के लिए सिर्फ आप एक्सरसाइज के शॉर्ट क्वेश्चंस भी अगर तैयार कर लेते हैं, एक्सरसाइज के शॉर्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। I hope student आपको इस चैप्टर की डिटेल अच्छे तरीके से समझ आ गई होगी। Thank you so much, best of luck.